मान लेते हैं हमारे पास कोई आवर्ती दशमलव रिपीटिंग डेसिमल संख्या शून्य दशमलव चार शून्य शून्य आठ है, जहाँ अंक चार शून्य शून्य आठ की पुनरावृत्ति होती है। और अगर हम इसे लिखना चाहते हैं तो ये कुछ इस तरह होगा, शून्य दशमलव चार शून्य शून्य आठ, चार शून्य शून्य आठ, चार शून्य शून्य आठ, और इसी तरह इसे आगे तक लिख सकते हैं। मैं चाहता हूँ आप इस वीडियो को थोड़ी देर रोककर खुद से सोचने की कोशिश करें कि क्या इस आवर्ती दशमलव को अनंत पदों के योग मतलब इन्फिनिट सम या अनंत श्रेणी इन्फिनिट सीरीज़ से सूचित कर सकते हैं। और इसके बारे में भी विचार कीजिए कि क्या वो अनंत श्रेणी एक गुणोत्तर श्रेणी यानी geometric series है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपने अब तक सोच लिया होगा। चलिए अब इसके बारे में सोचते हैं। हम अनंत श्रेणी के प्रत्येक पद को यहाँ एक आवर्ती पैटर्न चार शून्य शून्य आठ से सूचित करेंगे। तो उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि चार शून्य शून्य आठ प्रथम पद है। हम यहाँ इस शून्य और इस चार शून्य शून्य आठ को शून्य दशमलव चार शून्य शून्य आठ से सूचित कर सकते हैं। इसके बाद हम इस चार शून्य शून्य आठ को अगला पद मान लेते हैं। इसलिए अब हम इस चार शून्य शून्य आठ को शून्य दशमलव शून्य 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 चार शून्य शून्य आठ से सूचित कर सकते हैं। और अब इस चार शून्य शून्य आठ को हम शून्य दशमलव इसके बाद आठ शून्य लिखते हैं। तो यहाँ ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात और आठ शून्य है। अब इसके बाद चार शून्य शून्य आठ लिखते हैं और आगे के पदों में भी हम इस रूप में लिख सकते हैं। तो चलिए इसे ऐसे ही करते हैं। अब हम यहाँ एक पैटर्न देख सकते हैं। वास्तव में हम प्रत्येक बार दशमलव के बाद चार शून्य लिख रहे हैं और हम इस तरह आगे बहुत सारे पद लिख सकते हैं। इसलिए हम इसे अनंत पदों का योग या अनंत श्रेणी कह सकते हैं। अब अगला प्रश्न यह है कि क्या ये एक गुणोत्तर श्रेणी है? अगर ये गुणोत्तर श्रेणी है तो इसके एक पद से दूसरे पद को प्राप्त करने के लिए हमें इसमें समान संख्या या समान सार्व अनुपात कॉमन रेशियो से गुणा करना होता है। चलिए देखते हैं, जब हम शून्य दशमलव चार शून्य शून्य आठ से यहाँ इस संख्या पर आते हैं तो हम किस संख्या से गुणा कर रहे हैं? ध्यान दें, हमने चार शून्य शून्य आठ से पहले चार शून्य जोड़ दिए हैं। तो देखते हैं हम किस संख्या से गुणा कर रहे हैं। हमने यहाँ दशमलव को चार स्थान बाईं ओर खिसका दिया है, जिसका अर्थ है कि हमने यहाँ दस की घात ऋणात्मक चार से गुणा किया है। या यूँ कहें कि हम यहाँ शून्य दशमलव शून्य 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 एक या दस की घात ऋणात्मक एक, दो, तीन, चार यानी चार से गुणा कर रहे हैं। और यहाँ से यहाँ जाने के लिए एक बार फिर हम दशमलव को चार स्थान बाईं ओर खिसका लेते हैं। तो एक बार फिर हम यहाँ भी शून्य दशमलव शून्य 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 एक से गुणा कर रहे हैं।
इसलिए अब यहाँ बिल्कुल स्पष्ट है कि इस श्रेणी का सार्वानुपात 10 की घात ऋणात्मक चार है। चलिए अब इस श्रेणी को पुनः लिखते हैं। तो यहाँ ये शून्य दशमलव चार शून्य शून्य आठ गुणा सार्वानुपात, यहाँ इस पहले पद के लिए सार्वानुपात 10 की घात ऋणात्मक चार की घात शून्य है। फिर यहाँ जमा शून्य दशमलव चार शून्य शून्य आठ गुणा दस की घात ऋणात्मक चार की घात एक है, जिससे हमें ठीक ये पद प्राप्त होता है। और यहाँ जमा शून्य दशमलव चार शून्य शून्य आठ गुणा दस की घात ऋणात्मक चार की घात दो है, और इस तरह हम आगे तक जा सकते हैं। तो अब इस रूप में लिखने के बाद एक चीज़ स्पष्ट हो जाती है कि ये एक अनंत गुणोत्तर श्रेणी है। अब अगर हम इसे सिग्मा संकेतन मतलब सिग्मा नोटेशन के रूप में लिखना चाहते हैं तो हम यहाँ सिग्मा चिन्ह और के का मान शून्य से अनंत तक लिख लेते हैं। यहाँ हमारा प्रथम पद शून्य दशमलव चार शून्य शून्य आठ गुणा सार्वानुपात है, जिसे हम दस की घात ऋणात्मक चार या शून्य दशमलव शून्य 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 एक लिख सकते हैं। मैं इसे दस की घात ऋणात्मक चार ही लिखूँगा। तो चलिए इसे दस की घात ऋणात्मक चार लिखते हैं, फिर इसकी घात के लेते हैं। तो अब ये रोचक है क्योंकि स्पष्ट रूप से ये गुणोत्तर श्रेणी को सूचित करता है। चलिए देखते हैं कि इसका योग क्या है। हम कह सकते हैं कि इसका योग चार शून्य शून्य आठ आवर्ती हो सकता है, लेकिन हम इसे भिन्न यानी फ्रैक्शन के रूप में लिखना चाहते हैं। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को थोड़ी देर रोककर इसके बारे में खुद से विचार करें और अब तक आपने अनंत गुणोत्तर श्रेणी के योग के बारे में जो कुछ पढ़ा है उसका उपयोग करते हुए यहाँ इसे भिन्न के रूप में व्यक्त करने की कोशिश कीजिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने कोशिश कर लिया होगा। तो आइए अब इसके बारे में सोचते हैं। और मुझे लगता है कि अनंत गुणोत्तर श्रेणी के योग के बारे में आपने पहले पढ़ा होगा। चलिए इसे लिख लेते हैं। अगर हमारे पास इस तरह की श्रेणी है जहाँ k का मान शून्य से अनंत तक है और a गुणा r की घात k है, तब इसका योग a बटा एक घटा r होगा। हमें गणित में यह श्रेणी पढ़ने का अवसर कई बार मिल जाता है, लेकिन इस स्थिति में यहाँ a का मान शून्य दशमलव चार शून्य शून्य आठ है। अब यहाँ बटा एक घटा सार्वानुपात यानी शून्य दशमलव शून्य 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 एक लिख सकते हैं, या हम इसे एक का दस हजारवां भाग कह सकते हैं। चलिए देखते हैं अब ये किसके बराबर होगा। तो ये शून्य दशमलव चार शून्य शून्य आठ के समान होगा। अब अगर हम एक घटा एक का दस हजारवां भाग लेते हैं, या यूँ कहें कि अगर हम इसे दस हजार का दस हजारवां भाग घटा एक का दस हजारवां भाग लेते हैं, तब हमें यहाँ नौ हजार नौ सौ निन्यानवे का दस हजारवां भाग प्राप्त होता है। चलिए इसे थोड़ा और स्पष्ट करते हैं। हम इसे ऐसे लिख सकते हैं कि ये एक दस हजार बटा दस हजार के समान है और हम इससे एक बटा दस हजार घटा रहे हैं, इसलिए हमें यहाँ नौ हजार नौ सौ निन्यानवे बटा दस हजार प्राप्त होता है। तो अब ये शून्य दशमलव चार शून्य शून्य आठ गुणा दस हजार बटा नौ हजार नौ सौ निन्यानवे के समान है, इसलिए यहाँ गुणा दस हजार बटा नौ हजार नौ सौ निन्यानवे है। चलिए देखते हैं अब इस संख्या में दस हजार से गुणा करने पर क्या मिलता है।
ठीक है, इससे हमें 4008 प्राप्त होता है, इसलिए अब ये 4008 बटा नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे होगा। तो इस प्रकार हमने आवर्ती दशमलव को भिन्न के रूप में व्यक्त किया है और ऐसा करने में हम सफल हुए हैं। तो अब हम इसे भी सरल कर सकते हैं। चलिए देखते हैं। चूँकि ये पहले से ही भिन्न है, इसलिए एक तरह से हम काफ़ी करीब हैं। लेकिन अगर हम इसे थोड़ा और सरल करना चाहते हैं तो चलिए देखते हैं। अगर हम यहाँ अंकों का योग करते हैं, यहाँ चार जमा आठ बराबर बारह है और एक जमा दो बराबर तीन है तो ये तीन से विभाज्य है और ये भी तीन से विभाज्य है। इसलिए अब हम इन दोनों को तीन से विभाजित कर सकते हैं। तो 4008 को तीन से विभाजित करने पर चलिए देखते हैं, ये चार तीन से एक बार विभाजित होगा और फिर घटाने पर दस मिलता है। ये तीन गुणा तीन बराबर नौ है और इसे घटाने पर फिर से दस मिलता है। ये फिर से तीन से तीन बार विभाजित होगा और यहाँ तीन गुणा तीन बराबर नौ है और इसको घटाने पर यहाँ एक मिलता है। अब इस आठ को नीचे लेते हैं तो अब ये अठारह तीन से छह बार विभाजित होगा। इसलिए अब यहाँ अंश न्यूमरेटर 1336 है। अब हम इसे तीन से और विभाजित नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इन अंकों का योग तीन से विभाज्य नहीं है। तो अब ये तीन का गुणज यानी मल्टीपल नहीं है, और अगर हम इस हर को तीन से विभाजित करते हैं तब हमें 3333 प्राप्त होता है। इस तरह हमने इसे सरल कर लिया है। मुझे लगता है हम इसे जितना सरल कर सकते थे उतना सरल कर लिया है, लेकिन हमें और भी कोशिश करनी चाहिए। चलिए देखते हैं कि क्या हम इसे और सरल कर सकते हैं। लेकिन किसी भी तरह से हमने इसे लिख लिया है, जो कि काफ़ी सरल है। हमने यहाँ देखा कि एक आवर्ती दशमलव संख्या को हम सिर्फ़ अनंत श्रेणी ही नहीं, बल्कि अनंत गुणोत्तर श्रेणी के रूप में भी लिख सकते हैं, जिसके बाद हम सूत्र प्रयोग करने में सक्षम हुए जो अनंत गुणोत्तर श्रेणी के पदों का योग करने के लिए प्रयोग होता है, और हमने उसे भिन्न के रूप में प्रदर्शित कर दिया है।